दोस्तों, नहीं रहे हिमालय पुत्र। हिमालय की यात्रा पांच हजार किलोमीटर करने वाले पर्यावरणविद, वृक्ष मित्र sunderlal Bahuguna जी हमारे बीच नहीं रहे। यद्यपि उनकी बीमारी पहले से ही थी, पंचानवे वर्ष की लगभग उनकी उम्र थी। देखिए, इस समय आप कोयल को सुन रहे हैं। जैसे ही sunderlal Bahuguna जी का नाम आया है, कोयल भी उन्हें विनम्र श्रद्धांजलि दे रही है। अन्य पक्षियों को भी आप सुन रहे हैं। दोस्तों, अपने घर पर हूं और यह जो पीपल पाकड़ बरगद देख रहे हैं, अपने हाथों पिताजी के साथ रोपित किया हूं। कू, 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 कू। चलो, मैं हार मान गया। <laughs> जितना तेज आप बोलेंगे उतना तेज ये बोलेंगे। मैं हार मान गया, हार मान गया। देखिए, इनको आप देख सकते हैं, यही हैं बगल में, हमारे पीछे हैं। तो इसका भी मौज है दोस्तों, बड़ा आनंददायक पक्ष है। तो हम बात कर रहे थे sunderlal Bahuguna जी की। आ, इनकी इनका जन्म उत्तराखंड में ही हुआ था। विमला देवी इनकी पत्नी है, आदरणीय विमला देवी जी। आ, इनके लड़के हैं राजीव बहुगुणा जी, जिनका नंबर मैंने आज मिलाया था चौरानवे छप्पन पचास अट्ठाईस इकसठ, जब मुझे पता था कि अभी यह हैं, हालचाल लेना था। आ, मधु पाठक जी इनकी लड़की हैं, एम्स ऋषिकेश में इनका निधन हुआ है। यह भी इनको भी कोरोना हुआ था, लेकिन उम्र बहुत हो गई थी, जांच कराई गई। यद्यपि मुझे नहीं लगता कि सरकार ने संज्ञान लिया होगा इनकी मृत्यु का। उन्नीस सौ सत्तर के दशक में इन्होंने Chipko andolan चलाया था, जब वृक्षों की कटाई अंधाधुंध हो रही थी वहां। उस समय उत्तर प्रदेश उत्तराखंड का बंटवारा नहीं हुआ था, तो पेड़ से महिलाएं चिपक जाती थी, अभी चिपक जाते थे, वही कुल्हाड़ियां रुक जाती थी। इंदिरा गांधी जी से मुलाकात इनकी होती है और इंदिरा गांधी तत्कालीन प्रधानमंत्री ने पंद्रह वर्षों तक वृक्षों की कटान पर रोक लगा दिया था। आ, दोस्तों, बताते चलें कि इन्होंने अछूतों अछूत जो थे उनका जो मंदिर में प्रवेश नहीं होता था, इसके खिलाफ भी आ, इन्होंने आंदोलन चलाया था। नौ जनवरी उन्नीस सौ सत्ताईस को जन्मे sunderlal Bahuguna ने तेरह साल की उम्र में ही महात्मा गांधी जी से प्रेरित होकर के राष्ट्रीय आंदोलन में प्रतिभाग किया था। ऐसे अनेकानेक आंदोलन चलाने वाले sunderlal Bahuguna जी नोबल शांति पुरस्कार व पद्मश्री लेने से इनकार कर दिया था। लगातार जंग करते रहे। जमनालाल बजाज पुरस्कार, पद्म विभूषण इत्यादि पुरस्कारों से उन्हें नवाजा गया, किंतु जो उनका आभा मंडल था, जो उनके संघर्ष और उसका जो था, उसके आधार पर यह सारे पुरस्कार बौने साबित हुए। sunderlal Bahuguna जी को हमारी विनम्र श्रद्धांजलि। उन्होंने कभी सिद्धांतों से समझौता नहीं किया और विमला देवी जो उनकी धर्मपत्नी है, उन्होंने भी चढ़ बढ़ करके साथ दिया। इनके दो पुत्र हैं, राजीव जी का मैंने उल्लेख किया जो पत्रकार हैं, और मधु पाठक जी हैं, इनके पति डॉक्टर थे जो अब सेवानिवृत्त हो चुके हैं। तो इस वृक्ष मित्र को, इस हिमालय के पुत्र को, जिन्हें हिमालय ने बुलाया नहीं था, यह स्वयं अपने हिमालय के कष्ट को देख करके इन्हें आभास हो गया था कि हमारी नदियां नहीं रहेंगी। नदियों के लिए इन्होंने संघर्ष किया, हिमालय के लिए संघर्ष किया और ग्लेशियर पिघलने की भी चिंता इन्होंने लगातार जताई और पूरे देश और विश्व में घूम करके इन्होंने पर्यावरण का अलख जगाया। ऐसे sunderlal Bahuguna जी को विनम्र भाव से श्रद्धांजलि अर्पित करता हूं। काश इस बरसात में एक एक बिरवा हम रोप पाते। चलिए, एक तो एक छोटा सा प्रयास है, ऐसे तो हजारों हजार पौधरोपण किया गया है बरही में। बरही माने बच्चा पैदा होता है तो उसके उसका जो संस्कार होता है उसमें, मूल शांति में, और शादी के सालगिरह पर, मृत्यु भोज पर, ऐसे तमाम अवसरों पर हम लोग करते रहते हैं। तो sunderlal Bahuguna जी को विनम्र श्रद्धांजलि, सादर आभार, बहुत बहुत धन्यवाद।